चलो आज एक प्रोग्राम कुछ मेसेज आया था कि सर ये वोला प्रोग्राम सोल्ब करा देजे ठीक है और काफी इंट्रेस्टिंग प्रोग्राम है सब कोई देखो प्रोग्राम है क्वेशन आ रहा है राइट प्रोग्राम राइट प्रोग्राम टो swap two numbers using third variable write a program to solve write a program to swap swap करना है swap का मतलब क्या हो जाता है स्वाप का मतलब क्या हो जाता है कि अगर अगर a का value suppose करो 10 है और b का value 20 है तु जब swap करेगा after swap value क्या हो जाएगा कि a में क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा और b में 10 हो जाएगा a और b जो value है आपस में swap कर जाएगा exchange कर जाएगा उमीद करते हैं कि सारे लोग समझ पा रहे होगे कि swapping क्या कह लागता है swapping मतलब अदला बतली मतलब कि a में अभी क्या है a में 10 है और b में 20 है जब swap हो जाएगा तो output जब आएगा swap करने के बाद में a में 10 था वो क्या हो जाएगा 20 वला आ जाएगा और b वला value a में चला जाएगा तो a का value कितना हो जाएगा 20 और b का value कितना हो जाएगा 10 क्या हो जाएगा 10 clear है अब देखो छोटा सा इसका एक logic सिखला देते हैं कि कैसे programming काम कर रहा है सब को जानते हो ना कि अगर हम लोग को कोई भी variable को रखना होता है तो हम लोग सब को जानते हैं कि जैसे sum equals to a plus b ऐसे लिखते हैं तो a plus b को किसमे store करना है sum में तो sum को क्या रखते हैं पहले और a plus b को रखते हैं हम लोग बाद में यानि कि जिसमे value store होना होता है हम ऐसा वो left side रहता है जो store होता है वो right side मतलब sum पहले है उसके बाद a plus b तो a plus का value किसमें चला जाता है sum में वैसी है पता है percentage equals to जो भी निकालना है तो जो भी value store होगा पहले दिखेंगे ये concept clear है good अब छोटा सा logic हम दिखलाते हैं कि क्या करना है जिसे दो swap करना है तीसरा का मदद से तो एक छोटा सा logic पहले बताओ कि suppose करो कि एक भरा गलास है एक गलास है दूसरा गलास का नाम है बी ठीक है दोनों में भरा है पानी ठीक है suppose करो कि ये red color का है ये green color का है ठीक है आज हम लोग college में भी बात किये थे red color का है green color का है अब यहाँ पर क्या होगा कि अब देखो तो A को क्या करना है B में डालना है या B को A में डालना है तो देखो तो पूरा तो भरा हुआ है छलक के पानी गिर जाएगा लेकिन आपस में एक change नहीं होगा तो क्या करेंगी हम रुख क्या करना है using third variable तो एक third variable ले लेते हैं ठीक है third variable अलग से एक और ग्लास ले लेते हैं इस ग्लास का नाम रख देते हैं हम टेंप temporary का टेंप ले लेते हैं अब देखो छोटा सो लॉजी देखो कि अगर A वाला को सबसे पहले कुई सी काभी ले लो तो हम क्या करते हैं कि A का जो पानी था किस में कर दियें टेंप में A का पेलू किस में डालें टेंप तो खाली है तो इसमें टेंप में डाल दियें तो हम क्या लिखेंगे टेंप में डालना था यहां सम में डाले थे तो यहां पर क्या लिख देंप temp temp equals to a ठीक है temp equals to a चला गया तो ये वाला अब क्या हो गया a खाली हो गया और इसका पानी किसमें चला गया red जो है red color का पानी किसमें गुश गया temp में और a खाली हो गया a खाली हो गया ना temp में चला गया अब क्या करते है a खाली है तो B को उलट देते हैं इसमें तो B को किसमें उलटना है A में उलटना है तो A लेगा B का तो A equals to B क्योंकि A में value जा रहा है तो पहले लिख देंगे अब B वाला value इसमें जा रहा है तो क्या लिख देंगे पहले A equals to B अब क्या हो गया ए में कौन सब चला गया, ग्रीन चला गया, अब बच गया क्या, अब ये खाली हो गया, जब ये खाली हो गया, तो ये वाला पानी जो है उठा के डाल दीजे, ये वाला भी किसमें डालिएगा, बी में, तो बी इक्वल्स टू, टेम्प, अब ये वाला पानी जो रेड वाला पहले रेड था अब कियास रेड में उल्टम कर गया पानी वाला बादली हो गया एमश्म्क्राइब ऑला एमे ऐसी तेन गलास को खाली आः उठा करल लो ए वाला को पहले किसमें डाल दिये हम खाली वाला ग्लास में टेम्प में तो टेम्प इक्वल्स टू ए ए खाली हो गया बी को किसमें डाल दे ए में डाल दिये तो ए इक्वल्स टू बी अब टेम्प वाला बच्चा अब भी खाली है तो बी इक्वल्स टू टेम्प बस य यहाँ बना दे, चलो पहले यहाँ समझ लो, सबसे पहला कहानी, hasInclude iostream.h, header file, एक और header file define कर देते हैं, जो कि get ch कौनियो को, कौनियो, .h, कहीं से कोई स्पेली मत मिस्टेक करना, प्रोग्राम रण नहीं करेगा, void, main, प्रोग्राम यहीं से स्टार्ट होता है, main is also known as driver function, तीम गलास लेना है, integer type का ले लेते हैं, question है कि a में अगर 10 है, b में अगर 20 है, तो swap कर देना है, int, a ले लिए, उपर वाला ही गलास का नाम ले लेते हैं, a, b, और एक टेम्प ले लेते हैं, तीसरा गलास, ठीक है, क्या कर लेते हैं, enter करवालो दो नमबर, enter कराने के लिए क्या लिखते हैं, c out, enter, क्या करोगे, चलो, enter, two number दे देते हैं, enter two number two, swap, ऐसे भी कर सकते हो, और अलग-अलग भी ले सकते हो, end, programming में कर लेंगे, हम लोग अलग-अलग, c in, a, और b, दोनों में चला गया, अब एक चीज़ और कर लो, थोड़ा सा अच्छा लगेगा, कि पहले दिखेगा, डिस्प्ले करेगा, c out, before, swapping, value, r, तो क्या कर दो, a लिख लो, या ऐसे कर लो, a equals to a, और फिर, b, equals to b, तो a और b का value, दिख जाएगा, अब कुछ नहीं, वही कहानी लगा दो, जो उपर में लिखे थे हैं, क्या लिख दे थे हैं, temp equals to a, यहीं ना, ऐसे लगा लो, कुई logic नहीं काम कर रहा है, तो a वाला value किसमें डाल दो, temp में, तो temp पहले रिख दो, और a, अब a खाली हो गया, b वाला व किसमें डाल दो, a में, तो a equals to b, अब यह खाली हो गया, अब temp में जो भरा था, इसमें डाल दो, तो b equals to temp, swap हो गया, अब swap हो गया, तो फिर c out, c out, after swap, value r, समझ जा न, तो इतना समझ गया हो, swap value r, handle नहीं, यहाँ पर a का value, और b का value, जान जाओ, ठीक है, यहाँ, get c h लगागा, बन यह, इस program की बार रन करा के देख लें, देखते हैं, रन करा के computer में, आजो, ठीक है, ज़रो लिखते हैं, क्या लिख हैं लो, has include iostream.h, has, नीचे क्या लिख होगे, has include koneo.h, फिर क्या लिख हो, बोलो, बोलो, void man, ठीक है, void man, नीचे, ओके, यह ही जाएगा ना, int a, b, यह लिख्या है ना, temp, ओके, क्या कर लो अब, c out, थोड़ा उस टाइप का वीडियो नहीं डाल पा रहे हैं, इसलिए उसका नहीं है, बस ठीकने से मतलब है, c out, enter, कुछ भी, to, element, या to number, चलो लिखती हैं, यह element to, swap, तो, यह कर लो, end l हो गया, c end में, a, b, दो number को ले ले लेते हैं, अलग-अलग भी ले सकते हैं, कोई issue नहीं है, बैसे भी करो, थो आएक्सपॉर्ट हो गए हो तो, ठीक है, c out, before, swapping, ठीक है, कुछ भी, इसमें जो भी लिखेंगे, वो जाएगा, ठीक है, वो स्पेलिंग पर ध्याने, तो भी, before swapping, values, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग, कि जैसे, a equals to, a का value आ जाएगा, ठीक है, और b equals to, b का value आ जाएगा, end l, समझ रहे हैं बात को, टाकि वो डिस्पले करे, ठीक है, और फिर, देखो ना जाएगा, यहाँ पर, get CH करके देख लेते हैं, कि क्या आता है, चार, पाँच, तो a का value चार, b का value पाँच, ठीक है, थोड़ा पेसेंस के साथ हैं, पूरा वीडियो देखना, ठीक है, बहुत मेहनद से, तुम लोग के लिए, बना रहे हैं, बहुत लोग को, कुछ लोगों को परिसानी भी हो रहा है, वीडियो बन रहा है, बहुत लोगों को help हो रहा है तो, लेकिन चलो, होता है, क्या करना है अब, क्या question में किये थे, question में क्या किये थे, ये वाला लिखेते हैं हम लोग, ठीक है, temp वाला function, temp equals to a, चालो, temp equals to a, पहले copy में लिख लेना, तब करना, तब समझ में आए बहुत, a equals to b, और फिर, b equals to temp, नई समझ में आगा, ग्लास उठाओ, और घर में practical करो, तब मज़ आएगा, temp ठीक है, अब यहाँ पर क्या कर दो, अब swap कर गया, अंदर में swap कर गया, लेकिन अब देख लो, cout, after, swapping, value r, अब वही चीज़ कर लें, वही वहला तो copy कर देना चाहिए था, चलो कोई बात, लिखती है तो, a, value r, a, a का equals to कितना, अच्छा चलो, सामने दिखला देते हैं, अइसे नहीं, ऐसे करते हैं, a, equals to, a, and, b, equals to, b, ठीक है, handle करके देखते हैं, थोड़ा सा space वहला feeling आएगा, देखते हैं, program run करता है कि नहीं, zero error, enter two element to swap, ठीक है, ये पहले four डाल दे रहे हैं, और फिर five डाल दे रहे हैं, तो a का value कितना, a का value, a का value कितना four, और b का value five, लेकिन after swapping, a का value five हो गया, यहां रूखो, थोड़ा सा अलग अलग कर देते हैं, three, four, तो यहां देखो, a का value कितना था, before swapping, before swapping, a का value three, और b का value, four, after swapping क्या हो गया, after swapping value, और a का value देखो, three था तो क्या हो गया, four, और b का value, three, swapping, complete, program, done, clear हुआ, फिर, फिर से एक बार रन कर रहा है, फिर से रन कर रहा है, फिर से देखो, जो मन करें, क्या मन कर रहा है, चलो, हम seven डाल देए, a का value, और b का value, eight, enter, before swapping, a का value कितना लिखा, seven, और b का value, eight लिखा, लेकिन, after swapping, काम किया, वोला temporary में, temp equals to a, equals to b, b equals to temp, जो function डाल दिये हैं, हम लोग बना करके, after swapping क्या हो गया, a का value कितना हो गया, यहाँ पर a का value seven था, और यहाँ a का value कितना हो गया, eight, यहाँ b का value कितना था, eight, b का value कितना, swap, इसी को हम लोग बोलते हैं, swapping, clear है, चलो तब, आज इसी बात पर वीडियो को, खतम करते हैं, यह वाला proper way में, अच्छे से तुम लोग, notes बना लेना, और notes बना करके, एक बार जरूर देखना, इसका practically देख लेना, बहुत अच्छे से समझ में आएगा, तीन ग्लास ले लेना, और तीनों को पलट के देखना, ग्लास का अलग अलग नाम लिख लेना, मन होगा तो, अग्लास का नाम लिख करके, जिस ग्लास में डालोगे, वो पहले लिख लेना, ठीक है, चलो, एक बड़ और समझा, सिंपल क्या करना है, दो ग्लास, दो ग्लास क्या था, स्वैप करना था, तो एक तीसरा ग्लास ले लिए हम, योजिंग टेंप्रोरी, ये A, ये B, और ये टेंप, ठीक है, तो यहाँ, दोनों में भरा है पानी, दोनों भरा हुआ है, करेंगे तो क्या हो जाए, गड़बर हो जाएगा, पानी गिर जाएगा, क्या कियें, हम A का वहलू किसमें डाल दिए, ये खाली ग्लास में डाल दिए, तो खाली ग्लास पहले ले रहा है, पहले ले रहा है, याद रखना तो पहले क्या होगा temp equals to क्या गया a दे रहा है तो बाद में ये खाली हो गया ये empty हो गया अब खाली हो गया तो अब ये भरा हुआ है तो इसको किसमें डाल दो b को इसमें डाल दो तो a लिया a लिया तो a पहले equals to b जो ले रहा है पहले बस यही जान लो कि जो ले रहा है वो पहले अब B खाली हो गया B खाली हो गया अब temporary वाला value किसमें डाल दो इसमें तो कौन ले रहा है B ले रहा है B equals to temp main कहानी इसी का है swapping का चलो thank you special thank you उसके लिए जो support में खड़ा है ठीक है चलो bye bye good night